कहीं ना कहीं दलित समाज और Gurjar समाज, आपने देखा होगा, ज़मीन से जुड़े हुए हैं। इनके बिना हमारा काम नहीं चल सकता, ना ही उनका हमारे बिना काम चल सकता है। अगले मुख्यमंत्री जो यूपी के होंगे, मैं बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद ही होंगे। चाहे फेस टू फेस उनके बिल्कुल नज़दीक से बैठा हूँ, बिल्कुल नज़दीक से बैठ के मैंने उनसे बात की है। कोई बता नहीं सकता ये एक गांव, एक छोटे से हेड मास्टर का बेटा आज इस देश को हिला सकता है। बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी इस देश के प्रधानमंत्री ज़रूर बनेंगे। ऐसी
हमारे देश में अनेकों गांव हैं और अनेकों गांव में अनेकों गांव अलग अलग इतिहास रखते हैं। ऐसा ही गांव है saharanpur का मिरकपुर। यहाँ ना तो कोई लहसुन प्याज खाता है, ना ही कोई किसी तरह का नशा करता है। गांव के युवा मिलजुल कर रहते हैं। गांव के, के सामने कोई भी अड़चन आती है तो पूरा गांव मिलकर उस समस्या का सामना करता है। यहाँ तो एक कहावत ये भी है कि बिजली वाले भी यहाँ नहीं आते। आज तक मैंने इस गांव में मीटर ही नहीं देखे। और ये जो आप मंदिर देख रहे हैं, ये मंदिर बड़ा प्रसिद्ध मंदिर है और इस मंदिर के बारे में लोग बड़ी चर्चाएं करते हैं। ये देख लीजिए, पूरा का पूरा मंदिर है वहाँ से यहाँ तक, और गुरु की भूमि कहा जाता है। लोग यहीं पे जो सुबह घूमने के लिए आते हैं, यहाँ कहते हैं कि कहाँ गए थे, गुरु के मंदिर में गए थे। गुरु के पीछे के क्या क्या कहानियाँ हैं, किस तरीके से लोग बताते हैं, उसके बारे में एक वीडियो अलग से आएगा। हमारे साथ में बात करने के लिए मोनू भाई हैं जो कि यहाँ पे कोच हैं, यहाँ बच्चियों को सिखा रहे हैं, तैयारी करवा रहे हैं वेट लिफ्टिंग की। तो मोनू भाई, स्वागत है आपका पहले तो Gaam Guhaand में।
धन्यवाद जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपके चैनल गाम Gaam Guhaand का।
तो सबसे पहला सवाल ये कि आपने ये जो कार्य शुरू किया है बच्चों को सिखाने का, वेट लिफ्टिंग का, कैसे क्या आया दिमाग में कि बच्चों को इस तरफ लेके जाना है? मैंने गांव में बहुत सारी जगह पूछा, यही कह रहे हैं कि तो मतलब दलितों की ज़्यादा तैयारी करवाता है, क्या सच में ऐसी बात है?
नहीं, ऐसा बात नहीं है। मेरा जो मकसद था वो जो हमारे गांव से गरीब दबे कुचले बच्चे हैं उनको स्पोर्ट्स में आगे लाने का था। मैंने 2015 में एक शुरुआत की थी गांव में वेट लिफ्टिंग की और उसके बहुत अच्छे परिणाम भी आए। यहाँ से सीनियर में भी, ओपन नेशनल सीनियर में भी बेटियों ने बहुत गांव का, प्रदेश का नाम रोशन किया। सीनियर में भी मेडल दिए और स्टेट पर तो अनेकों मेडल दिए। ज़्यादातर मेरा फोकस गरीब बच्चों पर ही रहा, जो बच्चे स्पोर्ट्स बाहर जाकर नहीं कर सकते थे, दबे कुचले गरीब बच्चे थे, मैंने उन पर ही ज़्यादा फोकस किया। मैंने आज पंद्रह साल से, सॉरी नौ साल से निःशुल्क सेंटर चला रखा है गांव में वेट लिफ्टिंग का। इसके बहुत अच्छे परिणाम भी आए और बच्चे कहीं ना कहीं इससे नौकरियों पर भी निकल गए। अभी पुलिस में भी एक बेटी का सिलेक्शन हुआ है।
हम्म। तो जैसा यहाँ तो ये तो गुजरों का गांव है, Gurjar बाहुल्य गांव है, तो ये जो दलितों का प्यार है, मैंने तो आपका देखा आप Chandra Shekhar Azad के लिए भी दबाकर खुलकर बोलते हैं, उसके पीछे क्या कारण है?
उसके पीछे कारण कुछ नहीं है। बड़े भाई Chandra Shekhar Azad की जी की जो विचारधारा है, कहीं ना कहीं मैं उसका कायल हूँ और मैं उनकी विचारधारा को पसंद करता हूँ। जिस तरह से मैं शोषित दबे कुचले बहुजन समाज S C S T O B C पूरे समाज को साथ लेकर चलते हैं और उनकी आवाज़ बुलंद करने का काम कर रहे हैं। देश के किसी नेता ने आज तक ऐसे मंच पे आकर खुले मंच से नहीं बोला और ना ही ऐसे आज तक किसी नेता ने इतना बड़ा काम किया जैसे मैं बोल रहे हैं।
तो अभी उन पर एक हमला भी हुआ था, उसमें आपके गांव का नाम भी कई बार मीडिया में आया, लेकिन वो बाद में दब गया और कहा जाता है कि हमला करने के बाद भी वो गाड़ी आपके गांव आकर रुकी थी। क्या है इसके पीछे की सच्चाई?
ये तो एक षड्यंत्र था, षड्यंत्र के तहत कहीं ना कहीं ऐतिहासिक गांव मिरगपुर को बदनाम करने की साजिश थी। बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी की जो लोकप्रियता यूथ यूथ में इस वक्त उनकी लोकप्रियता है, कहीं ना कहीं Gurjar समाज उनको दिल से प्यार करता है। ये दूसरे सम, समाज के मन में खटास थी कि बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी पर हमला करके और गाड़ी को मिरगपुर गांव में थाम कर कहीं ना कहीं इस इस इसका इसका ध्यान दूसरी ढब आकर्षित करना चाहते थे कि दलितों का और गुर्जरों का प्यार कहीं ना कहीं ये ख़त्म हो जाए।
तो अब क्या है, जो प्यार था वो जो को तो है या फिर बदला उस प्यार में जो कोई दरार आई या नहीं?
मैं मानता हूँ दलित भाई और Gurjar समाज, आपने देखा होगा गुर्जरों के जितने मैं किस किसान, एक किसान का बेटा हूँ, किसानी से जुड़ा हुआ हूँ, किसान कहीं ना कहीं दलित समाज और Gurjar समाज आपने देखा होगा ज़मीन से जुड़े हुए हैं। इनके बिना हमारा काम नहीं चल सकता, ना ही उनका हमारे बिना काम चल सकता है। आपने देखा होगा Gurjar समाज जैसे ही छोटे छोटे किसान हैं, ये हमारे खेतों में दिहाड़ी मजदूरी करते हैं, कहीं ना कहीं इनकी स्थिति और हमारी स्थिति सामान्य है। थोड़ा सा हमारे पास ज़मीन है, इनके पास ज़मीन नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं गुर्जरों का और दलितों का प्यार जैसा है ऐसा ही रहेगा, ये कम नहीं होगा।
तो अब क्या लगता है, क्या लोग तो ये भी कह रहे हैं कि Chandra Shekhar Azad आने वाले समय में बहुत बड़े राजनीतिज्ञ बन सकते हैं और बहन कुमारी मायावती की जगह ले सकते हैं। क्या लगता है, क्या वो गठजोड़ जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के साथ Gurjar समाज ने ज़्यादा से ज़्यादा वोट उनको किया है, क्या आने वाले समय में ये गठजोड़ कोई नया रंग ला सकता है उत्तर प्रदेश में? और जो बीच में खाई थी दलितों के बीच में या गुर्जरों के बीच में, जिस तरीके से छुआछूत की एक परंपरा चली हुई थी, क्या वो आने वाले समय में ख़त्म हो पाएगी?
देखिए, जो छुआछूत की परंपरा थी वो नई जनरेशन जब से आई है, ये तो बिल्कुल मैं मानता हूँ गुर्जरों में तो बिल्कुल ख़त्म है, बिल्कुल ज़ीरो। मैं इन चीज़ों को नहीं मानता। लेकिन आपने जैसे सवाल किया कि क्या बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी की राजनीतिक एक ऊंचे मुकाम हासिल कर पाएगी, मैं आपको बता दूं, मैं मेरा अपना मानना है, मेरा अपना मत है, अगले मुख्यमंत्री जो यूपी के होंगे मैं बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद ही होंगे, चाहे उसमें टाइम लगे थोड़ा, लेकिन मुख्यमंत्री अगले बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी हैं। क्योंकि S C S T O B C जिस दिन इस चीज़ को समझ लेंगे, अपने हक अधिकारों को समझ लेंगे, तो कोई दुनिया की ताकत नहीं है। मैं मानता हूं कि बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद भविष्य के प्रधानमंत्री बन सकते हैं।
तो आपको लगता है इतना काम वो कर पाएंगे इस पूरे वर्ग के लिए, दलित, शोषित, वंचित, अल्पसंख्यक और मुस्लिमों के लिए, कि वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और जो कहते हैं जो उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बनता है शायद उस गद्दी तक जा सकता है, प्रधानमंत्री बन सकता है?
मैं पूरे वर्ग को, पूरे सर समाज को साथ लेकर चल रहे हैं। कहीं ना कहीं ओबीसी समाज, एससी एसटी समाज, बहुजन समाज, जो बाबा साहब ने नारा दिया था बहुजन समाज का, मैं मानता हूँ उनकी जो विचारधारा है, मैं फेस टू फेस उनके बिल्कुल नज़दीक से बैठा हूँ, बिल्कुल नज़दीक से बैठ के मैंने उनसे बात की है। कोई बता नहीं सकता ये एक गांव, एक छोटे से हेड मास्टर का बेटा आज इस देश को हिला सकता है। जिस तरह से उनकी लोकप्रियता इस देश में बढ़ी है, मैं देख रहा हूँ कि कहीं ना कहीं बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी इस देश के प्रधानमंत्री ज़रूर बनेंगे, ऐसी मेरी इच्छा है।
तो क्या लगता है आपको, अगर वो प्रधानमंत्री बनते हैं, जो किसानों की समस्याएं हैं, जो मजदूरों की समस्याएं हैं, वो दूर हो पाएंगी? एजुकेशन का सिस्टम यहाँ बिगड़ चुका है, उसको लेकर वो क्या करें पर कर पाएंगे? क्योंकि उन्होंने उनके पिताजी बामसेफ में रहे हैं और काशीराम जिन्होंने बामसेफ को चलाया, उन्होंने कुछ अलग ही चीज़ें उत्पन्न की और उस समाज में, उस पीड़ित समाज में जहाँ कोई बातचीत करने के लिए तैयार नहीं था और वहाँ हज़ारों युवा तैयार कर दिए। मायावती जैसी मुख्यमंत्री उन्होंने उत्तर प्रदेश को दे दी। क्या उसी रास्ते पर चलकर चंद्रशेखर आज़ाद भी कुछ कर, नया कर पाएंगे?
एक ज़मीनी स्तर से उठा हुआ व्यक्ति जो एक ज़मीनी नीचे से उठकर उस लेवल पर गया हो, वो किसानों का भी दर्द, गरीब मजदूरों का, कमेरों का, सबका दर्द जानता है। और मैं मानता हूँ अगर वो बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी इस देश के प्रधानमंत्री बनते हैं तो निश्चित ही जो बहुजन समाज है उसको उनके हक अधिकारों की, जो किसानों के मुद्दे हैं, गरीबों के मुद्दे हैं, वे हैं बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि ये लड़ाई कैसे लड़ी जाएगी।
तो पहले भी Gurjar जाति का इस्तेमाल जो है बहुत सारे लोगों ने किया है, कहीं कहीं अलग तरीके से, कभी फ़ोटो दिखाकर, कभी मीर भोज का नाम लेकर, और अभी धन सिंह कोतवाल जी को भी लोग लेके आ गए हैं, धन सिंह कोतवाल जी का इस्तेमाल किया जा रहा है। कहीं ऐसा ना हो कि चंद्रशेखर भी इसी तरीके से काम कर रहे हों, क्योंकि मैंने एक वीडियो देखा उसमें दिखा रहे हैं कि मेरे घर में तो धन सिंह कोतवाल की भी फ़ोटो लगी हुई है और मीर भोज, Gurjar सम्राट मीर भोज की भी फ़ोटो रखी हुई है, मैं तो सबका सम्मान करता हूँ। कहीं ऐसा ना हो कि कल आज दिखा के कि मैं Gurjar समाज के साथ हूँ, क्योंकि उनको पता है बाहुल्यता है, तो कहीं ना कहीं saharanpur में अगर मजबूत होना है तो गुर्जरों को साथ लेके चलें, तो इससे आप मजबूत भी होंगे और आपकी राजनीति भी निखर जाएगी।
इससे सबसे बड़ा उदाहरण आप देख लीजिए, सबसे पहले उन्होंने गुर्जरों को ही सम्मान देने का काम किया है। राष्ट्रीय महासचिव बड़े भाई रविंद्र भाटी जी को उन्होंने बनाया। कहीं ना कहीं मैं मानता हूँ महापुरुषों की जो विचारधारा है, धन सिंह कोतवाल जी की प्रतिमा उन्होंने, मीर भोज जी की, बड़े बड़े मंचों से जो ऐलान किए उन्होंने, ऐसा नहीं है मैं कि कल को राज सत्ता में बैठने के बाद वो इन चीज़ों को भूल जाएंगे। आपने देखा होगा हम लोगों को तो अब से पहले चोर चोर मानते थे, दूसरी बिरादरी हमें चोर कहती थी, भैंस चोर कहती थी। कहीं ना कहीं उन्होंने हमारे इतिहास को भी उजागर किया है। आपने देखा होगा कि धन सिंह को कोतवाल धन सिंह Gurjar जी, जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत की। इस देश का दुर्भाग्य देखिए, हमारा जो इतिहास था वो दबाया, कहीं ना कहीं दबाया गया, और जिनका कुछ इतिहास ही नहीं था उनका इतिहास उजागर किया गया। तो ये इस देश का दुर्भाग्य है।
अभी हम saharanpur ज़िले के गांव मिरकपुर में हैं। मोनू भाई ने बहुत अच्छे से सफाई दी है कि Chandra shekhar Azad जो हैं भारत भारत के प्रधानमंत्री बन सकते हैं, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बन सकते हैं। अगर वास्तव में ऐसा होता है तो क्या जो किसानों की, मजदूरों की समस्याएं हैं, जो भारत कभी एक हुआ करता था और आज लोकतंत्र में भी एक है, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ बातें ऐसी घटना घट जाती हैं जिनके बारे में आप सोच भी नहीं सकते कि आज के इस युग में ऐसा भी हो सकता है। यहाँ मुस्लिम, दलित, शोषित, पीड़ित, किसान, मजदूर को तोड़ने की जो बातें हुई हैं, क्या इसको आने वाले समय में चंद्रशेखर आज़ाद दूर कर पाएंगे? जिस तरीके से भारत को मजबूत बनाया जा सकता है, जिन बातों से भारत मजबूत हो सकता है, उस पर भाई काम कर रहे हैं अपने स्पोर्ट के माध्यम से, अपने बच्चों को निखार कर। कुछ कितने बच्चे बता रहे थे आप पुलिस में गए हैं?
चार बच्चे निकल चुके हैं सरकारी।
चार बच्चे इनके द्वारा जो ट्रेनिंग इन्होंने दी उसके ज़रिए, स्पोर्ट के ज़रिए वो पुलिस में जा चुके हैं। अपनी आज सेवा पर वो लगे हुए हैं, जिस जिस फील्ड में वो हैं। तो इस तरह की जो समस्याएं हैं, क्या चंद्रशेखर आज़ाद उनको दूर कर पाएंगे? हम लगातार क्षेत्र से जुड़ी खबरें आपको दिखाते रहेंगे। जुड़े रहिएगा Gaam Guhaand के साथ। जय हिंद, जय भारत।